बाबा जी का भी व्लाग व्लाग आया। एक तो बाबा जी जो बोलते हैं बिल्कुल कख समझ नहीं आती क्या बोल, तो फिर म्यूट करके बना दो या फिर बोलना है तो सही से बैठ के आप बोल लें। वॉइस हमने खुद सुन ली है अपने कानों से, ना फंसे। मेरे को क्या पता है, मतलब मुझे क्या पता था ना चाह रही थी। फिर सितारा ने रिस्पॉन्स नहीं किया था। करते हैं उन्होंने बड़ी गंदी बैंड बजाई थी आपकी और आपको बहुत गंदा ट्रोल किया था। और इस तरह नहीं होता भाई, औरत अपने सुकून के लिए शादी करती है। अब एक प्लॉट जो लिया गया है वो भी अम्मा के पैसों से लिया गया है, नहीं है। लेकिन जो लोग वहाँ रहते हैं वो तो कहते हैं भाई ऐसा इसका कोई इशू नहीं है। जब वो वहाँ पे जॉब ही नहीं कर रही फिर काहे के खरूज, काहे की चीज़ें, सब ठीक हो जाएगा। अच्छा लगा उनको खुद एतमादी देख के सितारा की, बहुत अच्छा लगा। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैर से होंगे, मज़े में होंगे। nosheen multani चैनल पे वेलकम हो गया। मैं जान की रोटीज़, छोटी छोटी एंड पतले मोटी सुक्की, सबको बहुत सारा प्यार। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिट फाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। लड़कियों तो वीडियो शुरू करने से पहले लाइक ठोक दें, क्योंकि होता है फ्री में तो कर दो ना, आपके क्या जाता है कुड़ियों, हैं कुछ भी नहीं जाता ना, तो ठोक दो लाइक, क्योंकि होता है फ्री में। तो जनाब अपना रिव्यू रिएक्शन स्टार्ट करते हैं, पूरा सुनिएगा। और बाबा जी का बयान भी आ चुका है, वो भी सुनते हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, सच ये है कि <clears throat> किसी ने क्या खूब लिखा है, सच तो ये है कि इंसान ही इंसान की दवा है। अगर कोई दुख देता है तो कोई सुकून बन जाता है, कोई नफरत करता है तो कोई मोहब्बत देकर हिसाब बराबर कर देता है, और यह हकीकत है। कोई रुलाता है तो कोई मुस्कुराने की वजह बन जाता है, और यही ज़िंदगी है। नरम दिल लोग बेवकूफ़ नहीं होते, वो जानते हैं कि लोग उनके साथ क्या खेल खेल रहे हैं, लेकिन फिर भी वो नज़रअंदाज करते हैं क्योंकि उनके पास एक खूबसूरत दिल होता है। जवाब देने को तो हर बंदा दे सकता है, लेकिन फिर वो दरगुजर करते हैं कि यार थोड़ी को थोड़ा करो, साइड पे हो जाओ, बस नज़रअंदाज करते हैं क्योंकि उनके पास खूबसूरत दिल होता है, वरना वो भी वैसे ही मुंह तोड़ फोड़ जवाब दे सकते हैं, ठीक है जी। और बाकी ये वाकई ही इंसान ही इंसान की दवा है और ये हकीकत है। आप खुद भी अंदाज़ा लगाएं, सोचें, अगर आपको कोई एक दोस्त है वो जुदा होता है तो दूसरा अल्लाह ताला भेज देता है। फिर अगर कोई आपको जो है नफ़रत करता है तो कोई मोहब्बत करने करने वाला आपको मिल जाता है। मुस्कुराहट, कोई रुलाता है तो कोई मुस्कुराहट चेहरे पे दे देता है। तो बिल्कुल ये हिसाब बराबर हो जाता है। और ये दुनिया है, ये दुनिया है और सब ऐसे ही चलता है। कहते हैं कि जनाब <clears throat> कभी कभी तो हम गलत नहीं होते, बस हमारे पास वो अल्फाज नहीं होते जिससे हम खुद को सही साबित कर सकें, कोई वजाहत दे सकें और कोई शायद दे सकें।
की आ, को और कोई और शायद देने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि जब रिश्ते वजाहतों के मोहताज हो जाते हैं तो समझ लें कि उनकी उम्र ख़त्म हो चुकी है। तो वजाहतें ना ही दें। अल्फाज कभी कभी ऐसे होते हैं आप नहीं वजाहत करके बता पा रहे होते, लेकिन इससे बेहतर यही होता है कि रिश्ते अगर वजाहतों के मोहताज हो जाएं तो साइड पे हो जाएं, उनकी उम्र ख़त्म हो जाती है। तो जी जनाब, अभी हम अपना रिव्यू रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। आ, बाबा जी का भी व्लाग व्लाग आया। एक तो बाबा जी जो बोलते हैं बिल्कुल कख समझ नहीं आती क्या बोल रहे हैं, और <laughs> मतलब यार व्लॉग बनाना है तो या तो फिर म्यूट करके बना दो या फिर बोलना है तो सही से बैठ के आप बोल लें। आ, जब आपको पता है आप थक चुके हैं या कुर्सी कोई ले लें, उस पर बैठें और फिर आप अपनी ऑडियंस को समझाएं कि मैं क्या बोल रहा हूँ, तो वो जो है फिर मैसेज आपका जो है समझ आता है कि आप क्या समझाना चाह रहे हैं। तो <laughs> चलते फिरते जब आप बोलते हैं तो किसी को कख समझ नहीं आ रही होती, बिल्कुल स्लो करके, स्पीड बिल्कुल लो करके, बीपी लो करके मोबाइल का फिर सुनीदा होंदा है, हैं? <laughs> मुझे तो ऐसे ही सुनना पड़ा, बीपी लो करके मोबाइल का है, बिल्कुल स्लो करके। मैं क्या सुने क्या कह रहे हैं बाबा, क्या कहना चाह रहे हो, फिर जाके सुना। तो बीपी लो मोबाइल का करना पिया बाबा जी आपकी वजह से। तो बराए मेहरबानी, आप ब्लॉगर हैं और आप पीछे हटने वाले नहीं हैं, आपने ब्लॉग बनाना है तो बनाएं, ठीक है, लेकिन आप जो है सही तरह बैठ के और फिर अपना मैसेज रिकॉर्ड किया करें। चलते फिरते किसी को कुछ नहीं कख समझ आती। तो खैर उन्होंने कहा, बाबा जी ने कहा है कि लोग कहते हैं मैं जो है नमाज नहीं पढ़ता, वीडियो बनाता रहता हूँ। तो नहीं, ऐसा नहीं है। जब वो मतलब सूरह फातिहा हम पढ़ लेते हैं फिर या फिर मैं सुन लेता हूँ, इस तरह से वो कुछ कह रहे थे, फिर उसके बाद जो है मैं भी शामिल हो जाता हूँ नमाज में। लेकिन मैं तो सुनाना चाहता हूँ आप लोगों को, मैं वहाँ की इबादत दिखाना चाहता हूँ, तो इसलिए जो है मैं व्लॉग बनाता हूँ। तो नहीं जी, आप अपनी इबादत मुकम्मल करें, बाकी आते जाते आप जो है वो देख दिखा दिया करें। बाकी ऑनलाइन जो है वो ऑलरेडी टीवी, मक्का टीवी है, मदीना टीवी है, और भी बहुत सारे टेलीविज़न हैं जिसके थ्रू से लाइव ट्रांसमिशन चल रही होती है, लोग सुन रहे होते हैं। तो खैर आप अपने तरीके से दिखाना चाह रहे हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन लोगों ने तनकीद शायद की है तो फिर इनको पता चला है, तो अब इन्होंने कहा, बल्कि उल्टा थोड़ा सा नाराज़ टाइप हो रहे थे कि मुझे रोकते हैं। खैर उसके बाद कहा कि पता नहीं मेरी वाइफ जो है आ, चली जाए, वो कहती है खरूज लगवा दो और खरूज लगवा रहा लगवा रहे हैं, फिर उसकी मर्ज़ी है आए या वापस ना आए, आए वापस या ना आए। अपने इखलाक बुलंद रखें, आप अपने इखलाक बुलंद रखें, अपने हिसाब भी अच्छे रखें, तो फिर रिश्ते नहीं टूटते ना कमज़ोर पड़ते हैं। ठीक है जी। तो अपना रिश्ता मज़बूत होना चाहिए। अगर मज़बूत नहीं है तो आपको भी डर है कि हम्म आ छोड़ के मैनू जा सकती है, तो कोई तो गड़बड़ है ना, कोई तो गड़बड़ी की हुई है ना कि आप खुद सवालिया निशान के तौर पे बात कर रहे हैं कि पता नहीं वो आती हैं या नहीं आती वापस, खरूज तो लगवा रहे हैं। कब तक ये चलेगा कुछ समझ नहीं आ रहा। वॉइस हमने खुद सुन लिया अपने कानों से, जो माँ जी बोल रही थी वो मैंने आज भी दोबारा लिखी है आ, सितारा के ब्लॉग में। अम्मी बोल रही हैं उसने मुझे कहा मैं फंस जाऊंगा, फिर मैंने सोचा चलो ये ना फंसे मैं चली जाती हूँ, मुझे क्या पता था मेरे साथ ये करेगा। तो दोनों माँ बेटी रो रही थी। वो सराइकी में जो बोल रही थी, ठीक है ना, वो यही बोल रही थी, आ, मैं क्या पता, मुझे क्या पता कि इसने मुझे कहा आ, कि जो है मैं फंस जाऊंगा। मैं सोचे कि अच्छा मैं वल चली वेनिया, ये ना फंसे, मेरे को क्या पता है, मतलब मुझे क्या पता था। तो उसके बाद कट हो जाती है, मतलब मुझे क्या पता था ऐसा होगा। ये वाले अल्फाज जो हैं बाबा जी ने बोले हैं, माँ जी ने बोले हैं, है ना सिटी वाले भाई, सही कह रही हूँ ना? आ ये देख आ गया आ गया है। इनने अपनी पूपड़ी लाजमी बजानी थी, बाबा जी की जब बात हो रही हो इसने पूपड़ी लाजमी बजानी होती है, पी पी ए, यस पता है हमें तुम जाग रहे हो गुन्ने। अच्छा <laughs> नताशा की मुलाकात हुई है जी बड़ी से, लोग बड़े हैरान परेशान हैं जो सितारा के फैंस हैं, और वो कह रहे हैं कि ऐ की ये तो सितारा को मिली थी, सितारा के साथ इनकी हेलो हेलो थी। तो फिर जो है देखें जी वो सबके साथ है, उसकी उसकी नाना के साथ भी थी। असल में सितारा से वो मिलना चाहती थी, सितारा के पास टाइम नहीं था। सितारा आ गई थी जब दो साल पहले ये लोग कश्मीर गए थे, फिर इस्लामाबाद आ रहे थे, तो फिर नाना भाग के दौड़ के जाके मिलाई थी और अपनी खाला से भी तारुफ करवा डाला है, वड्डी खाला से, और फिर इनकी हेलो हेलो भी हुई, कम्युनिटियाँ भी लगाई थी उन्होंने। लेकिन वो बंदी सितारा से भी राब्ता करना चाह रही थी, फिर सितारा ने रिस्पॉन्स नहीं किया था। बाद में जब उनका चैनल वगैरह का इशू हुआ था तो सितारा ने इजहार अफसोस किया था।
हज़ारों सैकड़ों लोग उसको इजहार अफसोस कर रहे थे, जिनके चैनल थे, नहीं थे, इंस्टाग्रामर थे, जो भी थे, सब ने स्टोरीज़ लगाई थी। तो फिर उसमें सितारा जी ने भी लगाई थी, तो फिर इस बंदी ने शुक्रिया अदा किया था सितारा का और फिर माजरत की थी। और फिर जो है बाद में सितारा जी जब इस्लामाबाद गई हैं तो फिर ये नताशा मिली भी थी, नताशा वकास जनाब। और अभी जो है <clears throat> उम्रा पे वो गई हैं तो फिर वड्डी जी जो है आलू गोश्त लेके पहुंच गई, उन्हें क्या बाजी आ साड़ी दावत खा हैं, तो फिर ये मिली हैं। लेकिन बाजी आप ये भूल गई हैं, पिछले दिनों जब आपने सितारा की सपोर्ट में वीडियो बनाई थी तो इसी के ही सपोर्टर ने, जिनको ये ऑन करते हैं, उन्होंने बड़ी गंदी बैंड बजाई थी आपकी और आपको बहुत गंदा ट्रोल किया था और वही कमेंट कर रहे थे आपको बैड वाले, ठीक है जी। और धमकियां भी बैठ बैठ के दी थी और पिक्चरों की भी बातें की थी और बहुत कुछ बातें कर रहे थे आपके खिलाफ, वो इसी की टीम के लोग थे। खैर जनाब उसके बाद जो है आ, इनकी मुलाकात तो हो गई है और बड्डी ने भरपूर फ़ायदा उठाया जितनी देर मिली है, उनका वीडियो शीडियो भी बनाया है। लेकिन आ, नताशा बाजी, ताशा बाजी आप एहतियात करना, ये लोग इल्ज़ाम भी लगा देते हैं, ये जिनसे मिलते हैं उनको इल्ज़ाम लगाते हैं। इन्होंने दो तीन बंदियों पे इल्ज़ाम ये लोग लगा चुके हैं, एक नहीं दो तीन, ठीक है जी। तो बाकायदा टीमें ये बनाते हैं और फिर उनके थ्रू से ये इल्ज़ाम लगवाते हैं और रूमर्स गंदे गंदे फैलाते हैं। तो बाजी बच के रहना। तो मुझे याद है सितारा की सपोर्ट में इसने वीडियो बनाई थी और कहा था जब किसी के पास प्रूफ सबूत नहीं होता तो मुंह उठा के ना आ जाया करें, अल्लाह का अजाब पड़ेगा ऐसे लोगों पे जो झूठ बोलते हैं और जो लोगों की ज़िंदगी ख़राब करते हैं। तो सीधा सीधा ये वड्डी के अगेंस्ट ही थी तकरीबन हद तक वीडियो। तो उसके बाद जो है आ, इनकी एक दो दफ़ा मुलाकात भी हुई बुटीक वगैरह पे, पॉलर पे, और इस तरह से इनकी हेलो हेलो हुई नताशा से। लेकिन खैर यहाँ पे वड्डी जो हैं जनाब, उन्होंने तो कॉपी करना ही करना होता है, बेशक नताशा ने इनके ख़िलाफ़ ही क्यों ना वीडियो बनाई हो वड्डी के कि भाई ये झूठी है, ये जब देखा सुना नहीं है, मैं मुँह उठा के लोग वीडियो बना देते हैं और इल्ज़ाम लगा देते हैं, इसका बहुत बड़ा गुनाह है। लेकिन वड्डी ने फिर भी मिलना था और वो मिली हैं और वो जो है वीडियो शीडियो भी बनाई है। और उसके बाद जो है क्या कहते हैं, चीज़ हर चीज़ को कॉपी करना होता है, कॉपी है जो सितारा करना चाहती है वही करना है, पॉलर का करना है, हैं यूट्यूबर भी बनना है, जिनसे मुलाकात है उनसे सितारा के सपोर्टर भी तोड़ने होते थे, बहुत कुछ इसको करना होता है। जैसे जैसे वो करती है वैसे वैसे वड्डी मिसनू बाजी जो है घुन्नी जो है इसने वैसे ही करना होता है। तो अब इसने ताशा बाजी से भी मुलाकात कर लिया, इसकी दिली ख्वाहिश जो थी वो उससे मिल लिया। बेशक उसने जैसी भी वीडियो बनाई लेकिन इसने मिलना ही मिलना था। और कॉपी पेस्ट है जनाब, कॉपी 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 तो करना ही करना होता है हर हाल में, हर हर तरीके से कॉपी करना होता है। तो खैर यहाँ पे अभी बात करेंगे जनाब, सितारा ने शॉर्ट डाला था, बहुत ज़बरदस्त सा शॉर्ट था। मामा कभी सुन तो ज़रा, जो मैं कह ना सकी, मेरी दुनिया तुम ही हो, तुम ही हो आसरा। ये वालदा के लिए उन्होंने शॉर्ट डाली, इतना प्यारा ज़बरदस्त कलर का सूट पहना था सितारा ने, बहुत खूबसूरत लगा और वो शॉर्ट भी बहुत खूबसूरत था। आ, आ, पता नहीं क्या कुछ बिहाइंड द कैमरा और कितनी चीज़ें चल रही हैं और क्या कुछ चल रहा है, ये बंदी खुल के आके बताती भी नहीं है, नज़रअंदाज करने की कोशिश करती है या फिर अपने अंदर दबा लेती है काफ़ी हद तक चीज़ें, नहीं आके बताती, इजहार नहीं करती, खामोश हो जाती है। लेकिन खैर हमने जो आवाज़ सुनी है, जहाँ जो माँ जी रो रही हैं, वो सीधे लफ्ज़ों में भी तो कह सकती थी कि देखो जी आ, मैं जो है नहीं आ पा रही, थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन वो रो रही हैं, वो रो रही हैं। क्या कोई प्रेशर दिया जा रहा है कि हमारे सपोर्ट में वीडियो बनाओ? कौन सी ऐसी बात चल रही है जो कि इनको परेशान की है और वो रो रही हैं? ठीक है, अब काफ़ी सारे दूसरी पार्टी के लोग भी आके मुझे कमेंट कर रहे थे और कह रहे थे कि जब माँ जी को ज़रूरत थी, मतलब वो तो अजीब से नाम लिख रहे थे बिल्लो करके, तो उस टाइम तो फ़ौरन बाबे से शादी कर ली। तो जी बाबे को नहीं थी ज़रूरत? बाबे को भी तो थी, कोई कपड़े धो के देने वाला हो, कोई रोटी पका के देने वाला हो, क्या ख्याल है? बाबे को भी ज़रूरत थी कि नहीं थी? लेकिन ज़रूरत दोनों को है। अभी आ, वो बंदी थक चुकी है, उसकी हालत ख़त्म हो चुकी है, वो अब घरों में काम नहीं कर सकती। उसने बहुत सपोर्ट की है। ये नजमा नजमा गवाह है इस बात की, नजमा ने खुद वीडियो बनाई है दो तीन, और नजमा ने बोला है कि अम्मा जब जॉब करती थी तो अम्मा के पैसों से अब्बा ने प्लॉट लेके बेटों के नाम कर दिया। हालांकि लड़ाई तो इनकी चल रही थी, लेकिन इसमें अम्मा का भी नाम आया, सही है ना? तो अम्मा ने भी इसके बच्चों की जायदादें बना के दी हैं, जिसमें से अम्मा ने थोड़ा सा कहा भी था कि देखो मेरा इतना सारा पैसा इसमें लगा पड़ा है, आप यूं करो थोड़ा सा इसमें से एक मरला जो है मेरे पोते को दे दो, तो वो भी नहीं दिया बाबा ने, वो भी नहीं दिया। अम्मा की कमाई नहीं खाई फिर, हैं? अम्मा की कमाई से ये घर भी बना है और ये भी इन्हीं की औलाद ने फरमाया है, इन्हीं की औलादों ने फरमाया है जी, इन्हीं की अपनी बेटी ने फरमाया है।
तो ऐसी बातें ना ही करें जिन बातों का ज़्यादा पता नहीं होता। अम्मा ने भी बड़ा साथ दिया है और सारा दिन पैरों पे खड़े हो के लोगों के बर्तन धो, कपड़े धो, इस्त्री कर, झाड़ू पोछा, रोटी पका और घर आके भी फिर बच्ची अपनी बेटी के बच्चों का लोतड़ा पोतड़ा धोना, उनके साथ भी काम करवाना। थोड़ी मेहनत नहीं की उसने। हस्बैंड के कपड़े धोना, उनके इस्त्री करके देना, उनको रोटी पका के देना, वो भी करती रही है। और ये बीवी का हक होता है, किया उसने। लेकिन लोगों के घर काम करना ये हक नहीं होता, ये याद रखें। ये यूँ होता है कि मर्द ही कमा के बीवी को खिलाए, अपने अकामे, अपनी फीसें सब वो करती रही है माई, ठीक है ना। अब उसका उसका कचुम्मा हुआ पड़ा है, अब वो ख़त्म हुई पड़ी है अंदर से। खाली बाहर से ना देखें कि उनकी जसामत है, वो ख़त्म हो हुई पड़ी है, उसमें नहीं है इतनी हिम्मत, ठीक है ना। तो इस तरह से जो है आप लोग गलत कमेंट ना किया करें। दूसरी साइड के जो लोग आके हमें बहनें कमेंट करती हैं तो मैं उनकी बात कर रही हूँ कि देखें अब ख़त्म हो गई है वो माई, अब कितना हद तक करेगी। अब उनके बेटे हैं, अपना संभालें, करें खिदमत बाप की। अम्मा अब नहीं कर सकती, सही है ना। पिछले दिनों उसका इतना पैर खराब हुआ हुआ था अम्मा का, कितनी बुरी हालत थी उनकी। अब्बा दूसरों को भी नहीं आने देता, खुद भी जो है जिदबाजी करता है कि बीवी करे सारा कुछ काम। इस तरह नहीं होता, नहीं होता। गरूर भी नहीं रखना चाहिए, आजिज़ी रखनी चाहिए, मोहब्बत देनी चाहिए। ये कोई तरीका नहीं है तुम मेरे साथ बाहर रहो, वीज़े के पैसे, खरूज के पैसे, फलाने के पैसे सारे तुम ही जो है काम कर करके लोगों के, और फिर जो है तुम भरो। इस तरह नहीं होता भाई। औरत अपने सुकून के लिए शादी करती है, तो सुकून तो मिला ना, बर्बादी रही सारी ज़िंदगी। अब ज़मीन बाबा की है, उसके ऊपर जो बिल्डिंग बनी है वो अम्मा के पैसे की बनी है। उसके बाद एक प्लॉट जो लिया गया है वो भी अम्मा के पैसों से लिया गया है, और ये इन्होंने अपने बेटों के नाम किया है, जो रोते पिटते हैं कि हाय साडा कुछ भी नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। ऐसे नहीं करते होते भाई। <clears throat> वरना कौन औरत चाहती है कि जो है मैं अपने हस्बैंड के साथ ना रहूं? औरत तो खुश होती है, लेकिन यहाँ पे कुछ तो दाल में काला है ना, जो अम्मा रो रही है और माँ बेटी दोनों रो रही हैं। उन्होंने पूरी रिकॉर्डिंग नहीं सुनाई अभी हमें, शायद सुना देते तो यहाँ तो बवाल मच जाता। बहुत कुछ चल रहा है भाई, बहुत कुछ चल रहा होगा, साफ पता चलता है। अच्छा जी, सितारा का जनाब <clears throat> व्लॉग और चैलेंज हंड्रेड डे का कंप्लीट हो चुका है। लोगों ने बार बार सितारा को याद दिलाया कि आपका जो है हंड्रेड डे का चैलेंज जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है जी। तो <laughs> thanks कर रही थी सितारा, और सितारा ने जनाब साजिद ने कहा कि मैं मैंने आज ही जाना है क्योंकि छुट्टी आ रही है सैटरडे और संडे की, तो मैं उसी दौरान जाके हो आता हूँ और बच्चों को ट्यूशन वगैरह आप खुद ही छोड़ आया करना, आ, लेकिन मैं जो है जाके हो आता हूँ अपने वालिद को भी मिल आएंगे और कौसर की अम्मा को भी <coughs> ले आएंगे, ठीक है जी। और उसके बाद जो है अम्मा को जनाब मिस कर रही थी सितारा, उनकी चीज़ें वगैरह दिखा रही थी, रूम दिखा रही थी। कॉल तो बाद में गई ना <laughs> सितारा को, लेकिन उससे पहले जो है वो वो भी होता है ना, दिल को दिल की राह होती है, तो पहले वो नहीं दिखाती थी। ये दिन की रिकॉर्डिंग है जब वो दिखा रही हैं सारा कुछ। देखें जी अम्मी यहाँ पे बैठी होती हैं, दरवाज़ा खुला होता है। जब से अम्मी नहीं है मैं भी इस रूम में ज़्यादा नहीं आती क्योंकि कौसर और साजिद यहाँ पे रहते हैं, बच्चे आते जाते हैं लेकिन मैं नहीं आती। अम्मा को मिस कर रही थी, उनकी अलमारी दिखा रही थी, सब कुछ। उसे पता है कि कौसर जो है वो तो उसकी माँ आ जाएगी, वो तो उधर चली जाएगी, साजिद भी उधर बिज़ी हो जाएगा, अब मैं अकेली पड़ जाऊंगी, क्या होगा। <laughs> तो इस तरह से वो अपनी चीज़ें दिखा रही थी और अम्मा को मिस कर रही थी। खैर, और उसके बाद जो है कौसर को भी बोला कि तुम्हारी अम्मी आ रही है, तुम तो खुश हो जाओ, <laughs> तुम्हारी माँ भी आ रही है, तुम खुश हो जाओ। सितारा ने जनाब रास्ता वगैरह भी सीखा, साजिद को कहा कि आप मुझे जो है रास्ता दिखा दें ताकि जो है मैं रास्ता ना भूल जाऊं और मुझे मेरे लिए प्रॉब्लम ना हो। तो फिर वो लेने भी गई, छोड़ने भी गई मुस्तफ़ा को। और उसके बाद जो है उसी दौरान ही अम्मा जो है उनकी कॉल भी आ जाती है। और ख़ैर सितारा ने ये भी अब बोला कि मैं जो है अब चाह रही हूँ कि जो छोटी गाड़ी है इसको दे के, ये मैनुअल है और मैं ऑटोमेटिक लेना चाह रही हूँ छोटी गाड़ी, तो वो मैं आसानी से फिर चलाए फिरूँगी, कोई मसला नहीं होगा। उसको लग रहा है, उसको लग रहा है कि साजिद बिज़ी हो जाएगा, वो अपनी उस लाइफ में बिज़ी हो जाएगा, तो मैं अपना जो है इंतज़ाम कर लूँ। और अच्छी बात है, आप जो कर रही हैं आपको पता होना चाहिए काफ़ी चीज़ें, और समझदारी भी होनी चाहिए, एक्टिव हो जाए, और ज़रूरी है एक्टिव होना। मोहताजी बहुत बुरी बला है, क्योंकि साजिद साहब तो ज़ाहिर सी बात है उधर भी बिज़ी हो जाएंगे तो आपके लिए अच्छा नहीं है। आप अपना जो है स्ट्रॉन्ग रहें और खुल खुला के अपना काम शाम करें, जहाँ आना हो जाना हो, बच्चों को छोड़ना हो, खुद का दिल कर रहा हो कि जैसे आज वो कह रही थी मेरा बड़ा दिल है कि मैं जो है अफ्तार जो है बाहर होटल शोटल में जाके करें, किसी अच्छी सी जगह पे जाके करें, तो नहीं हो पा रहा। तबीयत भी उनकी निढाल सी लग रही थी और जो है ऐसे परेशान परेशान सी लग रही थी सितारा। खैर दोनों माँ बेटी को रोता हुआ देख के बहुत सारे लोग परेशान हो गए। तो परेशान ना हो, अल्लाह बेहतरी करेगा। बाबा ने फ़िलहाल थोड़ा सा सुनवा तो दी है कि मेरी बीवी कह रही है मेरा जल्दी से खरूज लगवाओ और मैं जाऊँ। ये खरूज के रोलों में पड़े क्यों हुए हैं यार, जब भी जाना हो अपना वीज़ा लो, दान छुड़ाओ जाओ। किन चक्करों में पड़े हुए हैं मुझे तो खुद समझ नहीं आ रही। खैर मैं वहाँ की रिहायशी नहीं हूँ, मुझे ज़्यादा पता भी नहीं है, लेकिन जो लोग वहाँ रहते हैं वो तो कहते हैं भाई ऐसा इसका कोई इशू नहीं है। जब वो वहाँ पे जॉब ही नहीं कर रही फिर काहे के खरूज, काहे की चीज़ें।
ये समझ से बाहर है। ठीक है जी, असल वजह भी कुछ और है, पता नहीं क्या रोला है, क्या मसला है, कुछ समझ नहीं आ रहा, कुछ पता नहीं चल रहा, अंदर की बातें क्या है। ऐवें तो कोई बंदी नहीं रोती ना, है क्या ख्याल है? खुशी खुशी तो यहाँ से गई है, फिर वहाँ बाबा के वीडियो में भी थोड़ी सी बात जो लीक हुई है उसमें भी वो वही कह रही थी कि मैं कस्में उठा रही हूँ, मैं बता रही हूँ, मैं कसम उठा रही हूँ, छुट्टियाँ ख़त्म हो रही हैं, जल्दी करो। तो वो भी हमने सुना। बहुत कुछ चल रहा है यार अंदर से, पता नहीं है क्या मसला, कोई समझ नहीं आ रही। अल्लाह खैर करे, कौन सा ऐसा दबाव देते हैं वो लोग, कौन सा ऐसा डराते धमकाते हैं। पहले भी ऐसे जब सितारा ने वीडियो कॉल की थी, ये लोग तो कहते हैं वहाँ पे पहले चुप नहीं हुए पड़े, तो भाई पहले यूट्यूब भी नहीं थे कि कहानियाँ समझ आती, पता चलता, ठीक है ना। तो ऐसे नहीं जो है इल्ज़ाम लगा देते कि ये सितारा करवा रही है या उसकी माँ कर रही है, नहीं, दाल में काला है, कुछ तो गड़बड़ है, अम्मा को कुछ तो प्रेशराइज किया जाता है, कोई तो बात है ना। तो खैर बाबा ने कह तो दिया खरूज लगवा रहे हैं, मैं भेज रहा हूँ बीवी को, पता नहीं अब आती है वापस नहीं आती, मैं चलो करवा देता हूँ। तो आपके रिश्तों में जब खुद एतमादी नहीं होगी ना, फिर ये रिश्ते नहीं चलते होते, ठीक है ना। फिर कभी भी ऐसे रिश्ते नहीं चलते जब आप लोगों को एतमाद नहीं होता एक दूसरे पे। वो कस्में उठा रही हैं, वो कह रही हैं मैं आपके साथ हूँ। जैसे वो इस्लामाबाद रह रही थी, बाबे ने गांव बुलाया, फ़ौरन गांव आ गई हैं। जब जब जो है बाबा बुलाता है, पिछली बार भी बुलाया वो चली गई, इस बार भी बुलाया वो चली गई, तो वो तो कहना मान रही है ना। <clears throat> खैर उसके बाद जो है पिछली बार भी यही हुआ था, प्रॉब्लम मसला थोड़ा सा हुआ था, याद होगा आपको, जो चलने फिरने से हुआ था मसला। खैर अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। अब पता नहीं क्या इनको कितना प्रेशराइज करते हैं, मारते पीटते हैं, प्रेशर देते हैं कि तू काम कर, काम करने वाली मशीन बन जा, हम बैठे हैं तू खिला हमें, पता नहीं कौन से रोले हैं, क्या प्रॉब्लम है। खैर सितारा साजिद जब चले गए, उन्होंने कुछ सामान भी भेजा है अपना गांव ले जाने के लिए। और उसके बाद जो है सितारा ने कहा अब आप जब होते हैं तो हम रिलैक्स होते हैं, या अम्मा होती है या आप होते हैं ना, हम रिलैक्स होते हैं। तो जब आप लोग नहीं होते घर तो फिर हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, <laughs> होती है यार, टेंशन तो होती है, <clears throat> अकेला बंदा अकेला होता है। तो खैर फिर साजिद ने कहा नहीं नहीं आप लोग अपना ख्याल रखना, मैं जो है इंशाल्लाह जल्दी आ जाऊंगा, बस आप लोग दरवाज़ा शरवाज़ा बंद रखना, एक्टिव रहना, सब ठीक हो जाएगा। गाड़ी शाड़ी भी सितारा ने खुद गैराज में लगाई, अच्छा लगा उनको, खुद एतमादी देख के सितारा की बहुत अच्छा लगा। बाकी खैर खुश रहें, आबाद रहें, आप परेशान ना हो। <clears throat> सितारा जी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं, हैप्पी रहो, हेल्दी रहो। और मेरी जनाब वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो हैं सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।